अमेरिकी राश्च्पती डॉनल्ड ट्रॉंप ने पूरे यूरोप पर अगले 30 दिन के लिए ट्रैवल बैन लगा दिया है यानि यूरोप के देशों से कोई भी आत्री एक महिने तक अमेरिका नहीं जा सकेगा हाला कि प्रतिबंद से यूके को छूट दी गई है अमारिका में कोरोना वाइरस के अब तक 1200 मामले सामने आ चुके हैं इस बीच हॉलिवोड स्टार और आसकर विजिता टॉम हैंक्स और उनकी पतनी रीटा विलसन भी वाइरस से संक्रमित हो चुके हैं बदवार को देश के नाम दिये संदेश में ट्रंप ने कहा यूरोपिय यूनियन कोरोना वाइरस से प्रभावित चीन समेत आन्यदेशों पर यात्रा संबंधी कोई भी प्रतिबंद लगाने में नाकाम रहा है हम यूरूप से आने वाली सभी फ्लाइट्स पर 30 दिन का बैन लगा रहे हैं यूके पर ये प्रतिबंद लागू नहीं होगा ब्यूरो रिपोर्ट दबंग यूज